हल चलाए तूने ओए।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी के सभी? आप सभी का स्वागत करता हूं एक और न्यू ब्लॉग में। तो गाइस मैं अपने खेतों पे आ चुका हूं सुबह ही सुबह और आज थोड़ा बादल हो रखा है, बारिश होने की भी संभावना है आज। तो गाइस हमारा ये वही खेत है जिसमें सरसों थी और ये अब जुत चुका है। मैंने पिछले ब्लॉग्स में दिखाई थी कि सरसों खड़ी है, उसके बाद मैंने दिखाई थी कि इसके ठूंठ ही ठूंठ रह गए, अब तो ये जुत चुका है। अब इसमें मक्का बोई जाएगी और इसके ठूंठ देखिए कैसे उखड़े पड़े हुए हैं। अभी इसकी कुछ देर पहले ही इसकी ट्रैक्टर से जुताई की गई है और देखिए पूरा खेत साफ़ सुथरा हो चुका है बिल्कुल। अब इसमें घास कूड़ा कहीं नहीं दिख रहा होगा आपको, खेत के बाहर है जो कुछ घास कूड़ा है वो।
हल चलाए तूने ओए तू।
तो गाइस ये हमारी मक्का बोई जा रही है और ये देखिए मक्का और ये आगे श्यामू भाई हैं और ये देखिए मक्का बोई जा रही है, आपको दिख ही रही होगी। और ये दो बैल हैं और इनको एक बूढ़े अंकल चला रहे हैं और ये बहुत ही तेज़ चलाते हैं बैल। और ऐसे गांव में मक्का बोई जाती है। और चैनल को सब्सक्राइब करिए गाइस, ऐसी मज़ेदार मज़ेदार चीज़। तो गाइस यहाँ पे कुड़ी हो चुकी है खेत में और मक्का बो दी गई है इसमें और वो बैल आ रहे हैं सामने से, उसी से बोई जा रही है मक्का। देखिए बहुत तेज़ धूप पड़ रही है, हम धूप में ही मक्का बो रहे हैं और ये है मक्का। तो गाइस मक्का तो बोगी बो दी गई है और अब यहाँ पे पटेला लग रहा है, जो कुड़ी हुई थी मतलब जो नाली सी बनी थी, अब वो बंद हो रही हैं। इस, इस जिस पर ये अंकल खड़े हैं उसे पटेला बोलते हैं और ये दो बैल इनको खींच रहे हैं। यहाँ पे बैलों की कड़ी मेहनत के लिए एक सब्सक्राइब तो करना बनता है गाइस, तो कर दीजिए, देरी किस बात की, जल्दी से करिए गाइस। तो गाइस फाटक लग चुके हैं, इसका साफ साफ मतलब है कि ट्रेन आने वाली है। और यहाँ पे श्यामू के पापा जी भैंस के लिए चारा काट रहे हैं बहुत ही स्पीड से। और ये आपको जो पाइप दिख रहा है ये है बोरिंग, यहाँ पे ट्रॉली चलती है जो मैंने आपको पिछले ब्लॉग्स में भी दिखाई थी और बताई भी थी। और यहाँ पे ट्रॉली का पानी गिरता है, यहाँ पे काफ़ी गहरा गड्ढा हो चुका है ट्रॉली के पानी के प्रेशर से। और यहाँ पे हरी हरी भैंस का चारा खड़ा हुआ है। और गाइस ये श्यामू भाई देखिए हल ले जा रहे हैं, पीठ पे रख के हल ले जा रहे हैं। अभी मक्का और बोई जाएगी खेत में, जो आपने देखी है वो अभी चार बीघा में बोई गई है, अभी एक बीघा और बाकी है, वो अलग है खेत, इसीलिए ये श्यामू भाई हल ले जा रहे हैं मक्का बोने के लिए।
바람이 불어온 그 밤에 간직했던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다.
फाइनली गाइस मक्का भी बो गई, कुड़ाई कर गई है और ये बैल आ रहे हैं। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, अब मिलते हैं किसी नए ब्लॉग में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टाटा, बाय बाय।